नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल जिसका नाम है KEWAL EXAM! आज हम इसमें करंट अफेयर के रूप में जो ले रहे हैं वो दृष्टि की मैगजीन ले रहे हैं, जिसमें 1 सितंबर 2023 से लेकर 30 सितंबर 2024 तक के जितने भी वार्षिक घटनाक्रम थे उनको बहुत ही अच्छे से संकलित किया गया है। देख रहे हैं जैसा कि आपको यहाँ दिख रहा है, या बीस जो सत्तरवीं बीपीएससी परीक्षा हो रही उसके लिए इम्पोर्टेंट है, यूपी पीसीएस के लिए इम्पोर्टेंट है, यूपी आरओ आरओ के लिए ये इम्पोर्टेंट है। तो इसी को देखते हुए ये जो दृष्टि मैगजीन, देखिए दो मैगजीन होती है, एक होती है घटना सार, दूसरी होती है दृष्टि। यही दो मैगजीन होती हैं जिसमें करंट अफेयर के सारे प्रारूपों को बहुत ही अच्छे से प्रस्तुत किया जाता है और साथ ही साथ यह बहुत ही अनुभवी मैगजीन में से एक है। तो इनको पढ़ने के बाद करंट अफेयर में अगर 30 क्वेश्चन आ रहे हैं तो आपके 25 से 27 क्वेश्चन इनसे प्रत्यक्ष या प्र, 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 प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से वो डायरेक्ट इसमें से आ जाते हैं। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। इसके जो इसको हम दो भाग में करेंगे। आज जो हम करेंगे वह करेंगे जो प्रथम पेज में जो वर्ष भर की प्रमुख घटनाओं का बिंदुवार प्रस्तुतिकरण होता है, यानी कि जो राष्ट्रीय घटनाक्रम है उनका बिंदुवार मतलब क्या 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 इसमें इंपॉर्टेंट है ये, और बाद में हम हर एक टॉपिक कैसे राष्ट्रीय उठाएंगे, अंतर्राष्ट्रीय उठाएंगे, इस तरह के सारे टॉपिक उठाएंगे और उसको अच्छे से कवर करेंगे। लेकिन पहले ध्यान रखिएगा, पहले हमको बिंदुवार जो दिया हुआ है उसको कवर करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आपके ज़रूर बनते हैं। तो एक बार शॉर्ट पढ़ लेंगे, लॉन्ग पढ़ लेंगे और जब एग्जाम आएगा फिर एक बार रिवीजन कर लेंगे, जिससे आपकी करंट में अच्छी खासी पकड़ हो जाए। तो चलिए इसको जूम करके अच्छे से पढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छे लग रहे हैं लाइक करिए और सुझाव देने के लिए कमेंट भी करिए। चलिए देखते हैं राष्ट्रीय घटनाक्रम के बारे में। महाराष्ट्र सरकार ने किस हवाई अड्डे के पुनर्नामीकरण को मंजूरी प्रदान की है? वह है पुणे हवाई अड्डा। पुणे हवाई अड्डे का जो नया नाम रखा जा रहा है वो रखा जा रहा है जगत गुरु संत तुकाराम महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। याद रखिएगा, पुणे हवाई जहाज अड्डे का नया नाम क्या पड़ रहा है? जगत गुरु संत तुकाराम महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। अब है छठवें राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक यानी कि स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स 2023-24 में शीर्ष चार स्थान प्राप्त राज्य और केंद्र शासित प्रदेश कौन-कौन से हैं वो आप देखेंगे, केरल है, तमिलनाडु है, जम्मू कश्मीर और गुजरात है।
केंद्र सरकार ने किस केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी का पुनर्नामीकरण करने का निर्णय लिया है? यानी कि जो केंद्र सरकार की नई राजधानी, उसका नाम क्या होगा? उसको अंडमान निकोबार की राजधानी का नाम बदला जा रहा है और बदल कर क्या रखा जा रहा है? देखिए नीचे लिखा हुआ है पोर्ट ब्लेयर रखा जा रहा है। पोर्ट ब्लेयर का नया नाम क्या होगा? पोर्ट ब्लेयर जो होगा, जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी थी, उसका नया नाम श्री विजयपुरम होगा। बहुत इंपॉर्टेंट, मुझे पता नहीं क्यों क्वेश्चन ऐसा लग रहा है, गुडविल आ रही है कि ये प्रश्न जरूर बनेगा कि पोर्ट ब्लेयर जो है उसका नया नाम क्या है। तो पोर्ट ब्लेयर का नया नाम श्री विजयपुरम है। अब है दूसरा, अंतरराष्ट्रीय बौद्ध मीडिया मीडिया सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? दूसरा अंतरराष्ट्रीय बौद्ध मीडिया सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। इसने उत्तर प्रदेश में सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया। तो देखिए सैनिक स्कूल का उद्घाटन हुआ है, तो अगर, अगर ये प्रश्न आपको नहीं आएगा तो आपको लगेगा यार ऐसा तो नहीं रक्षा मंत्रालय की तरफ से कोई आया उद्घाटन करने, इस तरह के माइंड मेकअप हो सकता है। लेकिन याद रखिएगा उत्तर प्रदेश में जो सैनिक स्कूल का उद्घाटन हुआ है उसका उद्घाटन जगदीप धनखड़ साहब ने किया है। यह उपराष्ट्रपति हैं। उपराष्ट्रपति के बारे में आपको पता होगा, यह राज्यसभा का पदेन सदस्य होता है, पदेन अध्यक्ष सदस्य होता है। और इसका उद्घाटन उत्तर प्रदेश में कहाँ हुआ है ये भी तो पता होना चाहिए ना। प्रश्न ये भी तो बनेगा कि उत्तर प्रदेश में सैनिक स्कूल कहाँ खोला गया है? वह खोला गया आपका गोरखपुर में खोला गया है। अब है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जल संचय जन भागीदारी पहल की शुरुआत की है। कहाँ की है? सूरत, गुजरात में की है। याद रखिएगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जल संचय जग जल भागीदारी यानी कि जल का संचय करना है और संचय किए हुए जल में सभी की भागीदारी लगाना है। तो ये एक प्रोग्राम चलाया गया है। वह प्रोग्राम कहाँ उस प्रारंभ हुआ है? वह प्रोग्राम आपका सूरत गुजरात में हुआ है। जल संचय जन भागीदारी पहल किस अभियान से जुड़ा है? वह जल शक्ति अभियान कैच द रेन से जुड़ा हुआ है। जल शक्ति अभियान क्या है? जल शक्ति अभियान के तात्पर्य ये हो रहा है कि जो भी हमारे अंडर वाटर ग्राउंड वाटर है उनका जल संचय करना है, जो बारिश के माध्यम से जल हमें प्राप्त हो रहा उनका संचय करना है, उनके लिए तालाब बनाना है, अच्छे वो ड्रेनेज सिस्टम रखना है, जिससे क्या हो सके कि हम जो हमारा वर्तमान समय में अंडर वाटर है, जो ग्राउंड वाटर धीरे धीरे कम होते जा रहा है, उसका संचय कर सकें, ताकि आने वाली पीढ़ी या वर्तमान पीढ़ी को जल की समस्या ना हो। जैसे कि बेंगलुरु में, महाराष्ट्र में आप अक्सर देखेंगे अप्रैल, मई, जून, जुलाई में आपको रिपोर्ट खूब पढ़ने को मिलेगी कि पानी का स्तर पूर्णतः खत्म हो चुका है। हम्म, लोग काफ़ी अंदर जाके वहाँ से पानी उठा रहे हैं, गंदा पानी पी रहे हैं। तो ये सब जो वर्तमान पीढ़ी झेल रही है उसको भविष्य की पीढ़ी ना झेल पाए, इसलिए इस तरह के अभियान चलाए जा रहे हैं। अब आगे देखते हैं, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने विश्व शांति बुद्ध विहार का उद्घाटन किया। कहाँ किया? वह किया आपका उदगीर लातूर जिला महाराष्ट्र में किया। उत्तर प्रदेश सरकार ने किस विश्वविद्यालय के मुख्य भवन में वैदिक थ्री संग्रहालय की मंजूरी दी है? वह संपूर्णानंद विश्वविद्यालय वाराणसी में दी है। ये अच्छे से याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश सरकार ने किस विश्वविद्यालय के मुख्य भवन में वैदिक थ्री संग्रहालय निर्माण करने की मंजूरी दी है? वह संपूर्णानंद सांस्कृतिक विद्यालय, संस्कृत विद्यालय वाराणसी में की है। देखिए, घड़ी तो हर एक युग में रहा है, किसी न किसी रूप में आपको पता है, लेकिन उसका थ्री संग्रहालय यानी कि हम अपनी पुरानी परंपराओं के साथ साथ जो नवाचार की एक प्रेरणा है, जो एक नया मॉडल है सांस्कृतिक का, जिसमें हम विज्ञान को भी समाहित किए हुए हैं, हम अपनी परंपराओं के साथ साथ विज्ञान को भी समाहित कर रहे हैं। ये एक थीम बन रही है यहाँ पास, जिसमें आप देखेंगे वैदिक थ्री संग्रहालय का मंजूरी दी गई है। तो इसको ध्यान रखिए कहाँ दी गई है, संपूर्णानंद विश्वविद्यालय संस्कृत विश्वविद्यालय वाराणसी में। अब है अत्याधुनिक संग्रहालय किसको समर्पित होगा? यह होगा भारतीय ज्योतिष, खगोल विज्ञान और वैदिक साहित्य का। प्रोजेक्ट नमन की शुरुआत किसने की है? भारतीय थल सेना ने की है। प्रोजेक्ट नमन की शुरुआत भारतीय थल सेना ने की है। अब है किसके तहत इसको सहायता एवं सेवाएं प्रदान की जाएंगी? वो होगा रक्षा पेंशन भोगियों को, भूतपूर्व सैनिकों को और उनके परिवारजनों को दी जाएगी। प्रोजेक्ट नमन, प्रोजेक्ट नमन किस प्रणाली के क्रियान्वयन पर केंद्रित है? वह है स्पर्श, यानी कि सिस्टम फॉर पेंशन एडमिनिस्ट्रेशन रक्षा, यानी डिजिटल पेंशन प्रणाली के लिए। प्रोजेक्ट नमन पूछेगा क्या है, ये पेंशन से संबंधित है, बस यही इतना पूछेगा। प्रोजेक्ट नमन क्या है या प्रोजेक्ट नमन को किसने चलाया है? प्रोजेक्ट नमन थल सेना द्वारा चलाया गया एक जो है कार्यक्रम है।
अब आगे देखेंगे, उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा डिजिटल मीडिया संबंधित किस नीति को मंजूरी प्रदान की गई है? वह नीति आपकी कौन सी है? वह नीति आपको उत्तर प्रदेश डिजिटल मीडिया नीति 2024 है। अब उत्तर प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? राजेश वर्मा को नियुक्त किया गया है। उत्तर प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो आपको देखने को मिलेगा राजेश वर्मा को नियुक्त किया गया है। अब है बिहार खेल विश्वविद्यालय एवं राज्य खेल अकादमी का उद्घाटन किया गया है, राजगिरी नालंदा में किया गया है। तो बिहार खेल विश्वविद्यालय एवं राज्य खेल अकादमी का उद्घाटन कहाँ किया गया है? वह किया गया राजगिरी नालंदा में किया गया है। केंद्र सरकार ने केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख को कितने नए जिले में गठन करने की घोषणा की? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, एकदम गुडविल वाला प्रश्न है कि जो लद्दाख में केवल एक जिला था, जिसे लेह के नाम से जाना जाता था, उसको अब पांच जिलों में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। वो पांच जिले कौन कौन से होंगे? जास्कर, द्रास, शम, नुब्रा और चांगथांग। मुझे ये बहुत इंपॉर्टेंट लग रहे हैं, तो ये पांचों नाम को आप अच्छे से हाईलाइट कर लीजिएगा, अपने पास कहीं लिख के रख लीजिएगा। ये प्रश्न है जो मैं कह रहा हूँ ना, गुडविल फील हो रहा है, वो लग रहे हैं प्रश्न वहां से बन सकते हैं और बनेंगे भी, क्योंकि ये मेजर पोर्शन बहुत बड़ा काम है ना कि आप सोचिए पूरे लेह लद्दाख में आप एक जिला था, पूरे अपने पूरे भारत का सबसे बड़ा जिला लेह लद्दाख था, फिर उसको पांच भागों में कन्वर्ट कर दिया जा रहा है 2019 के बाद से। सोचिए ना, अपने आप में एक बड़ा कदम है, कदम है ये। अब आगे चलते हैं। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय और किस अकादमी ने नेपाली भाषा और सांस्कृतिक संस्कृत अध्ययन के लिए समझौता किया है? वह किया है नेपाल अकादमी से किया है। पीएम मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस योजना को मंजूरी दी है? वह दी है प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी 2.2.0 को मंजूरी दी है। प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी कब शुरू की गई थी? यह जून 2015 में शुरू की गई थी, जब लाल किला से, से इसका उद्घाटन उसके बारे में 2014 में बोला गया था और 2015 में इसे यह प्रारंभ हो गई थी। अब मैं सोच रहा हूँ ना, मैं एक पोर्शन ला के लाता हूँ, बुक में दिया हुआ है, इसमें अब तक की जितनी भी योजनाएं हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट उनके बारे में एक अच्छा सा लेक्चर हो जाएगा एक घंटे का, जिसमें सारी योजनाओं को अच्छे से कवर कर लिया जाएगा। वो केवल यूपीपीसीएस या बीपीएससी या किसी ये ये सब परीक्षाओं को छोड़ो, जितनी भी परीक्षाएं सब में इंपॉर्टेंट वो हो जाएगा। तो एक वीडियो बनेगा जिसमें सारी योजनाओं को कवर कर दिया जाएगा अच्छे से, चाहे बड़ी परीक्षाएं छोटी परीक्षाएं हो, सब में वह यूज होगा। अब उसके आगे देखते हैं, राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष सुश्री रेखा शर्मा ने किसका उद्घाटन किया है? वह किया है डिजिटल शक्ति केंद्र का उद्घाटन किया है, ये बात ध्यान रखिएगा। अब है डिजिटल शक्ति केंद्र का उद्देश्य क्या है? उसका उद्देश्य देखेंगे, महिलाओं के खिलाफ साइबर अपराध के बारे में जागरूकता फैलाना है। आपदा जोखिम प्रबंधन के लिए बीमा समाधान को क्रियान्वित करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? वह है नागालैंड। यानी आपदा जोखिम प्रबंधन के लिए बीमा समाधान को क्रियान्वित करने वाला देश का पहला राज्य कौन है? वो नागालैंड है। देखिए, पहले जब आपदा आती थी ना, आज भी आप देखेंगे सब शहरों में अगर कुछ आपदा यानी प्राकृतिक आपदा के दौरान आपको कोई नुकसान होता है तो बीमा कंपनी उसका जो है वित्त पोषण नहीं करती थी। वो कहती थी वो तो आपका जो है प्राकृतिक आपदा है, उसका हम कोई क्लेम नहीं देंगे। लेकिन नागालैंड राज्य ने एक बहुत अच्छा कदम उठाया है, इसलिए मुझे ये लग रहा है प्रश्न आएगा। नागालैंड राज्य ने बोला है कि अगर आपदा जोखिम प्रबंधन में बीमा समाधान को तो देना ही पड़ेगा, बीमा चाहे जैसा भी हो। तो ये बहुत ही अच्छा और जनता के हित में समाजवाद की विचारधाराओं को आगे बढ़ाने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट कदम है ये। अब है देश में तीन नए आपराधिक कानून को सुचारू क्रियान्वयन को सुनिश्चित करने हेतु कौन से चार ऐप शुरू किए गए हैं? वह चार ऐप कौन कौन से हैं? वो ई साक्ष्य है, न्याय सेतु है, न्याय सुश्रुत है और ई समन है। ये चारों आप ध्यान रखिएगा, ये भी गुडविल वाले प्रश्न हैं आपके। थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं भाई, जीवन रंग बिरंगा होना चाहिए। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से लेकर पश्चिम बंगाल तक 519 किलोमीटर लंबा कौन सा एक्सप्रेसवे बन रहा है? वह एक्सप्रेसवे का नाम क्या है? गोरखपुर सिलीगुड़ी एक्सप्रेसवे है। ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, आप देखेंगे ये गोरखपुर सिलीगुड़ी एक्सप्रेसवे है, जो 519 किलोमीटर का बन रहा है। और ये गोरखपुर सिलीगुड़ी एक्सप्रेस में कितने तीन राज्य आएंगे वह आपको देखेंगे, वो आएगा उत्तर प्रदेश, बिहार, फिर पश्चिम बंगाल आएगा। ऐसा तो नहीं है। अब देखेंगे उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल के बीच में कौन सा राज्य पड़ता है, वह पड़ता है बिहार। तो बिहार तो जाहिर सी बात है आएगा ही। भारत की पहली भूतापीय विद्युत परियोजना का निर्माण कार्य कहाँ प्रारंभ हुआ है? वो पूगा घाटी लद्दाख में हुआ था। ये न्यूज़ आप 2019-20 में जब उठाएंगे तो उस समय चर्चा का विषय बना हुआ था कि भूतापी परियोजना यहाँ पहली बार शुरू की जाएगी। अब उस समय तो पता चल गया था, अब जो है परियोजनाओं का प्रारंभ कर दिया गया है। तो भारत की पहली भूतापी भूतापी विद्युत परियोजना कहाँ से प्रारंभ की जा रही है? वह लद्दाख के पूगा घाटी से की जा रही है। बात ध्यान रखिएगा, अच्छे प्रश्न है। अब है केरल के वायनाड को भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा वर्ष 2023 में तैयार किए गए भारत के भूस्खलन एटलस में कौन सा स्थान दिया गया? वह तेरहवां दिया गया है। रुद्रप्रयाग को प्रथम स्थान दिया गया है। भूस्खलन यानी कि भूस्खलन का जो एक एटलस मैप बनेगा वह केरल के वायनाड में बनेगा और केरल के वायनाड में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो के द्वारा यह तैयार किया जाएगा, जिसमें वायनाड को तेरहवां स्थान और रुद्रप्रयाग को प्रथम स्थान दिया जा रहा है, जहां भूस्खलन बहुत ज़्यादा हो, होता है। भूस्खलन भी एक प्राकृतिक आपदा के तौर पे आता है, जो अक्सर पहाड़ी इलाकों या कैस ऐसी भूमि के में होता है जहां भुरभुरी बालू पाई जाती, वहां इस तरह की घटनाएं होने की संभावनाएं बढ़ती हैं। अब है राष्ट्रीय हिंदी विज्ञान सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया गया? 30 से 31 जुलाई के दौरान वो भोपाल में किया गया। राष्ट्रीय हिंदी विज्ञान सम्मेलन यानी कि हिंदी के विकास में किस प्रकार का जो है विज्ञान सम्मेलन हो सकता है, किस प्रकार से नवाचार हो सकता है हिंदी में, उसका एक आयोजन हुआ राष्ट्रीय स्तर पर। और वो आयोजन कहाँ हुआ? वह आयोजन आपका भोपाल में हुआ। वर्ष 2024 में इसका मुख्य विषय क्या था? यानी वर्ष 2024 में जो राष्ट्रीय हिंदी विज्ञान सम्मेलन जो हुआ भोपाल में, उसका विषय क्या था? उसका विषय था अमृत काल में राष्ट्रीय वैज्ञानिक चेतना का उन्नयन। थीम क्या है फिर से देख लीजिए, थीम है अमृत काल में राष्ट्रीय वैज्ञानिक चेतना का उन्नयन। अब आगे देखते हैं, राष्ट्रपति भवन के दरबार हॉल और अशोक हॉल का नाम बदल करके क्या किया गया है? जो राष्ट्रपति भवन में जो दो दरबार थे, दरबार हॉल था एक और एक अशोक हॉल था, उन दोनों का नाम बदल कर क्या कर दरबार हॉल को, ये देखिए दरबार हॉल जो था ना, ये औपनिवेशिक मानसिकता से थोड़ा ग्रसित नजर आ रहा है। दरबार लगा है, एक कोई राजा आएगा और सबकी बातें सुनेगा, जो कि गलत है। इसका नाम चेंज हो, गणतंत्र मंडप रखा गया। क्यों रखा गया है? क्योंकि भारत में गणतंत्र है। हाँ, जो सबसे ऊपर व्यक्ति बैठा हुआ है शासन, प्रशासन में, शासन में नहीं प्रशासन में, वह जनता के द्वारा चुना गया है। ठीक है, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जनता के द्वारा चुना गया है। गणतंत्र का तात्पर्य मैंने आपको पॉलिटी की जो एक लाख सीरीज अभी मैं कंप्लीट करा रहा हूँ क्वेश्चन की, उसमें आप देखिएगा, इसी चैनल पे उपलब्ध है, उसको देखिएगा जरूर, उसमें मैंने गणतंत्र को अच्छे से समझाया है। तो दरबार हॉल क्या था? दरबार हॉल एक मानसिक औपनिवेशिक मानसिकता से ग्रसित शब्द है, जिसमें राजा या रानी आएंगे, हाँ, अपने दरबार में दर्शन देंगे और फिर जनता की बातें सुनेंगे। नहीं, गलत है। अब गणतंत्र मंडल है, मंडल है, यहाँ जो प्रशासन में बैठा हुआ व्यक्ति उसकी मजबूरी है जनता की बात सुनना। अगर वो नहीं सुनेगा तो जनता उसको फौरन हटा देगी, इसलिए गणतंत्र मंडप रखा गया है। और अशोक हॉल का नाम, हॉल जो शब्द है ना, वो आप देखेंगे इंग्लिश वर्ड है, तो हॉल शब्द हटा कर क्या कर दिया, अशोक मंडप रख दिया गया है। चलिए आगे देखते हैं, ये भी एक गुडविल वाला प्रश्न है, इसको आप अच्छे से टिक कर सकते हैं। भारत के पचासवें सामुदायिक रेलवे स्टेशन का शुभारंभ कहाँ किया गया है? वो आइजोल मिजोरम में किया गया है। अब है शिंकुन ला सुरंग परियोजना के निर्माण कार्य का शुभारंभ कहाँ किया गया है? वह किया गया है लद्दाख में किया गया है। शिंकुन ला सुरंग परियोजना का निर्माण कार्य कहाँ प्रारंभ किया गया है? वह लद्दाख में प्रारंभ किया गया है। यह सुरंग कितनी फीट ऊंचाई पर स्थित है? यानी शिंकुन ला सुरंग जो है, शिंकुन ला सुरंग कितनी ऊंचाई पर है? वह पंद्रह हजार आठ सौ फीट की ऊंचाई पर है। यह भी अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और इस सुरंग की लंबाई कितनी होगी? सुरंग की लंबाई 4.1 किलोमीटर होगी। तो याद रखिए शिंकुला ला सुरंग कहाँ बनाई जा रही है? वह बनाई जा रही है लद्दाख में। ठीक है, कितनी ऊंचाई बनाई जा रही है? पंद्रह हजार आठ सौ फीट की ऊंचाई पर बनाई जा रही है। और इस सुरंग की लंबाई कितनी होगी? इस सुरंग की लंबाई चार दशमलव एक किलोमीटर होगी। निर्माण कार्य पूरा होने के बाद, निर्माण कार्य पूरा होने के बाद विश्व की सबसे ऊंची सुरंग कौन होगी? वह होगी शिंकुला ला सुरंग होगी। इसलिए मैं कह रहा हूँ ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, क्योंकि अगर जैसे इसका निर्माण हो, विश्व की सबसे ऊंचाई पर यह सुरंग अब तक स्थित होगी। अब उसके आगे देखते हैं, यूपी सरकार ने वृक्षारोपण जन अभियान 2024 के तहत किस पहल की घोषणा की है? वह की है मित्रवन। कौन सी? मित्रवन।
जो है पहल की घोषणा की है। भारत सर, भारत का पहला चैडविक हाउस यानी कि navigating audit navigating audit heritage संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया गया है? वह शिमला हिमाचल प्रदेश में किया गया है, जो कि देखेंगे आप 24 जून 2024 को है। संसद भवन परिसर में लोकसभा सचिवालय लोकसभा सचिवालय द्वारा किसका विकास किया गया है, जहां प्रतिष्ठित भारतीय नेताओं एवं स्वतंत्रता सेनानियों की प्रतिमा स्थापित है? वह है प्रेरणा स्थल, यानी कि उस स्थान पर जिन जिन <coughs> व्यक्तियों की मूर्ति लगाई गई है उससे वर्तमान पीढ़ी प्रेरित हो और कुछ अच्छा कार्य जनता के हित में हो, इसलिए उस हॉल का नाम क्या रखा गया? उस हॉल का नाम प्रेरणा हॉल रखा गया है, जो कि लोकसभा के सचिवालय द्वारा विकसित किया गया है। अब आगे देखते हैं, केंद्र सरकार द्वारा केंद्र सरकार द्वारा डाकघर अधिनियम 2023 के प्रावधानों को कब लागू किया गया? केंद्र सरकार द्वारा डाकघर अधिनियम 2023 को 18 जून 2024 से लागू किया गया है, ये बात ध्यान रखिएगा। उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा उत्तर प्रदेश राज्य विधानमंडल मुरादाबाद का पुनर्नामकरण किए जाने की मंजूरी प्रदान की गई है। इस विश्वविद्यालय का नया नाम क्या होगा? उस विद्यालय का नया नाम गुरु जम जम्मेश्वर राज्य विश्वविद्यालय मुरादाबाद होगा। तो जो उत्तर प्रदेश विश्व उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा उत्तर प्रदेश राज्य विश्वविद्यालय, यानी उत्तर प्रदेश में जैसे कि देखेंगे रज्जू भैया यूनिवर्सिटी है, उस तरह की एक यूनिवर्सिटी है जिसका नाम मुरादाबाद यूनिवर्सिटी है, उसका नाम कर उसका नाम चेंज हो रहा है, मुरादाबाद से उसका नाम चेंज करके गुरु जम जम्मेश्वर राज्य विश्वविद्यालय रखा जा रहा है। और ये भी एक इम्पॉर्टेंट प्रश्न है। अच्छा, उत्तर प्रदेश में नाम बहुत बदले जा रहे हैं। जैसे कि कल ही के लेक्चर में जब मैं पॉलिटी का ले रहा था तो उसमें मैंने ये बात बताई थी कि एक बार अगर नामकरण किसी शहर का या किसी का चेंज होता है ना, तो बहुत पैसे खर्च होते हैं, राज्य के वित्त पर बेवजह का बहुत ज़्यादा बोझ आता है। से जब इलाहाबाद का नाम बदल करके प्रयागराज किया गया तो उसमें 300 करोड़ रुपए खर्च आए थे। अब जैसे विश्वविद्यालय का नाम चेंज हो रहा है, जाहिर है कुछ ना कुछ तो खर्च आएगा ही आएगा ना भाई। और ये खर्च सिर्फ नाम बदलने के लिए खर्च है, ये मुझे समझ में नहीं आता है, सच में बताऊं। जैसे उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद का नाम बदल करके प्रयागराज किया गया, ज़रूरत क्या थी यार? तीन सौ करोड़ रुपए आपने खर्च कर दिए। अरे वही कोई जन कल्याणकारी कार्य के लिए लगा दिए होते, किसी बहुत बड़े कंपनी की स्थापना पे, हाँ उसको एक यहाँ पास इंडस्ट्रियल एरिया डेवलप करने के लिए पैसा प्रोवाइड कर देते, लोगों को जॉब मिलता, कई घर से सवर जाते हैं, स्कॉलरशिप दे सकते थे आप, इनोवेशन की स्कॉलरशिप दे सकते थे, कुछ भी कर सकते थे, कोई जन कल्याणकारी योजना प्रारंभ कर सकते थे, या तो एक पीएफ फंड बना सकते थे, सैनिकों के लिए कुछ कर सकते थे, लेकिन नहीं, ये राजनीतिक जो तुष्टिकरण की नीति है ना, ये कहीं ना कहीं समाज में हमेशा विभेद पैदा करती है। समाज में सौहार्द का भाव नहीं होता है, तिरस्कार का भाव आता है। तो इस तरह की जो राजनीतिक तुष्टिकरण की नीति होती है वह किसी भी समाज, किसी भी प्रदेश, किसी भी देश के लिए अच्छी नहीं होती है। भविष्य में इसका भुगतान तो करना ही पड़ता है। वर्तमान में अगर 300 करोड़ रुपए उत्तर प्रदेश के वित्त विभाग से खर्च हुए हैं तो उसका बोझ कहाँ आया है? जनता पे ही तो आया है। तो तुष्टिकरण की राजनीति में यह गलत परिणाम होता है राज्य के वित्त विभाग पर। अव्यवहारिक रूप से राजकोष पर बोझ डाला जाता है और ये मुझे सही नहीं नहीं लगता है। तब आप करिए ना इसको, जब आपको लगे कि हाँ सब कुछ सही है, पैसा बहुत है, राज्य में हर कोई खुशी है, इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, लेकिन बस राजनीतिक तुष्टिकरण की नीति है। अब अठारहवीं लोकसभा का प्रोटेम स्पीकर किसे बनाया गया? ये अठारहवीं लोकसभा का प्रोटेम स्पीकर जो बनाया गया वो भृत्य भर्तृहरि महताब को बनाया गया। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने उल्लास नव भारत साक्षरता कार्यक्रम के तहत पूर्ण कार्य पूर्ण कार्यात्मक साक्षरता हासिल की है? वह की है लद्दाख। तो पूछेगा उल्लास प्रोग्राम किससे संबंधित हुआ? शिक्षा से संबंधित है, ये बात ध्यान रखिएगा। उत्तर प्रदेश में पर्यावरण सुरक्षा के मद्देनजर बायोप्लास्टिक पार्क कहाँ निर्मित किया जा रहा है? वह कुंभी गांव लखीमपुर खीरी में किया जा रहा है, बात ध्यान रखिएगा। बायोप्लास्टिक पार्क बहुत अच्छे से पर्यावरण सुरक्षा के लिए, इस समय प्लास्टिक जो है ना वह पूरे पृथ्वी के लिए खतरा है, ये बात ध्यान रखिए। प्लास्टिक पूरे पृथ्वी के एक इको, पूरे इकोसिस्टम के लिए खतरा है। तो उसको मद्देनजर रखते हुए हमने एक पर्यावरण कार्यक्रम के तहत एक बायो प्लास्टिक पार्क का निर्माण कर रहे हैं, जो कि बहुत बड़ी बात है। वो कहाँ हो रहा है? उत्तर प्रदेश। वो उत्तर प्रदेश कुंभी गांव लखीमपुर खीरी में हो रहा है। लखीमपुर खीरी ही याद रखेंगे तो बहुत बड़ी बात है।
अब है विश्व का पहला ओम आकार का मंदिर कहाँ निर्मित किया जाए? वह पाली राजस्थान में किया जा रहा है, ये भी इंपॉर्टेंट है। वर्ष 2024 में कीरा सत्याग्रह के 100 वर्ष पूरे हो गए हैं और ये कहाँ का था? ये वायकॉम सत्याग्रह का था। इस वायकॉम सत्याग्रह का था। तो ध्यान रखिएगा, वायकॉम सत्याग्रह के कितने वर्ष हो गए हैं? 100 वर्ष पूरे हो गए हैं। 18वीं लोकसभा की पाँच सीटों पर कुल कितनी महिलाएं चुनी गई हैं? तो चौहत्तर महिलाएं चुनी गई हैं। देखिए दोनों डाटा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिए। चौहत्तर महिलाएं और प्रतिशत देखा जाएगा तेरह दशमलव छः तीन प्रतिशत है, याद रखिएगा, बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा। तेरह दशमलव छः तीन प्रतिशत है। पाँच सौ तिरालीस सीटों के लिए चुनाव हुआ जिसमें से चौहत्तर महिलाएं चुनी गई हैं। अब देखेंगे बरेठी सौर ऊर्जा परियोजना जो कि 630 मेगावाट पर आधारित आधारशिला कहाँ रखी गई? वो छतरपुर मध्य प्रदेश में रखी गई है। आप ध्यान रखिएगा कहाँ, छतरपुर मध्य प्रदेश में रखी गई है। अब थोड़ा सा फिर से कुछ नए रंगों का समावेशन करते हैं और साथ ही आगे बढ़ते हैं। चलिए अब भारत की पहली बैटरी ऊर्जा भंडारण गीग, गीगा फैक्ट्री कहाँ स्थापित करने की घोषणा की गई है? वह जम्मू कश्मीर में करने की घोषणा की गई है। किस राज्य की पुलिस ने digital platform Trinetra app 2.0 launch किया है? और लॉन्च किया है उत्तर प्रदेश ने किया है। भारत की पहली पानी के नीचे चलने वाली मेट्रो रेल सेवा का उद्घाटन कहाँ हुआ है? वह 6 मार्च 2024 को कोलकाता में हुआ, ये भी ध्यान रखिएगा। पाँच करोड़ आयुष्मान कार्ड जारी करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना? वो बना उत्तर प्रदेश। रक्षा प्रौद्योगिकी में नवाचार को प्रोत्साहन देने हेतु किस योजना की शुरुआत की गई? वह की गई आदित्य योजना की शुरुआत की गई। पहले राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? वह बिहार में किया गया। किस राज्य की सरकार ने ग्रीन हाइड्रोजन नीति 2024 की मंजूरी दी है? वह उत्तर प्रदेश ने दी है, यह इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा। अठारहवीं लोकसभा डिजिटल शिखर सम्मेलन 2024 का कहाँ आयोजन किया गया? वह किया गया मुंबई में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के किस जिले में एम्स का उद्घाटन किया? वह किया है रायबरेली में, यह इंपॉर्टेंट है उत्तर प्रदेश की परीक्षा से संबंधित। विश्व की पहली विक्रमादित्य विक्रमादित्य वैदिक घड़ी कहाँ स्थापित की जा रही है? तो विक्रमादित्य वैदिक घड़ी आप देखेंगे उज्जैन मध्य प्रदेश में की जा रही है। देश के सबसे लंबे केबल आधारित देश के सबसे लंबे केबल आधारित सुदर्शन सेतु, एक मिनट रुकिए इसको मिटा दें, सुदर्शन।
सेतु का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ किया? गुजरात में किया। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखिएगा। नवा रायसीना डायलॉग 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? वह नई दिल्ली में किया गया। रायसीना डायलॉग जो होता है वो इकोनॉमिक्स से संबंधित हुआ होता है, जियो पॉलिटिक्स से संबंधित यह जो एक सम्मेलन होता है जिसे रायसीना डायलॉग कहा जाता है। इसका आयोजन कहाँ हुआ? इसका आयोजन नई दिल्ली में हुआ है 2024 में। नवा रायसीना डायलॉग 2024 का विषय का थीम क्या था? चतुरांग संघर्ष, प्रतियोगिता, सहयोग और निर्माण। शिक्षा मंत्रालय ने एक राष्ट्र एक छात्र आईडी के आधार के उद्देश्य से कौन सी पहल शुरू की है? वह की है अपार, यानी कि automated permanent academic account registry registry. देश के पहले कौशल भारत केंद्र यानी स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया? संबलपुर उड़ीसा में किया गया। स्टेम यानी विज्ञान यानी साइंस, प्रौद्योगिकी यानी technology, E for engineering, M for math और, और एम फॉर मेडिकल में भारतीय महिलाओं और लड़कियों का प्रतिनिधित्व करने हेतु कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया? वह स्वाति पोर्टल पोर्टल लॉन्च किया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट पूछेगा, स्वाति पोर्टल किससे संबंधित है? तो वह स्टेम प्रोग्राम से संबंधित है। स्टेम प्रोग्राम का मतलब क्या होता है? स्टेम प्रोग्राम का मतलब होता है science, technology, engineering, math and medical. अब आगे देखते हैं, लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वो किया गया अजय मणिकराव खान खान विलकर को किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के किस मंदिर का शिलान्यास किया है? उस श्री कल्कि धाम मंदिर का शिलान्यास किया गया। यह मंदिर किस जिले में है? यह मंदिर संभल जिले में है। प्रधानमंत्री ने उद्घाटन किया है तो इंपॉर्टेंट तो बन ही जाएगा श्री कल्कि धाम मंदिर। तो श्री कल्कि धाम मंदिर कहाँ है? संभल जिले में। इसका उद्घाटन किसने किया है? इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। हो सकता है प्रश्न में और कथन और कारण वाला प्रश्न बन जाए और नरेंद्र मोदी के स्थान पर यहाँ पर मुख्यमंत्री का नाम लिख दिया जाए, तो जो कि थोड़ा सा गड़बड़ा सकता है, ध्यान रखिएगा। अब है कि किसने असम का राज्य फल घोषित किया गया है? वह काजी नेमू को घोषित किया गया। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस दो विषय क्या थे वो आप देखेंगे, विकसित भारत और भारत लोकतंत्र की मातृका है। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस में समारोह में अतिथि कौन थे? इमैनुअल मैक्रॉन थे, जो फ्रांस के राष्ट्रपति हैं। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड के लिए सर्वप्रथम झांकी का अवार्ड जजों के पैनलों का मूल्यांकन के आधार पर किस राज्य को मिला है? वह उड़ीसा राज्य को मिला है। और कैसे मिला है? वह जजों के मूल्यांकन के आधार पर मिला है। उड़ीसा की झांसी किस थीम पर आधारित थी? विकसित भारत और महिला सशक्तिकरण पर आधारित थी। राज्य स्टार्टअप रैंकिंग 2022 में एक करोड़ से अधिक जनसंख्या वाले राज्यों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन कौन सा राज्य कर रहा है? वह गुजरात, केरल, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु ने किया है। श्रेणी एक राज्य के नेतृत्वकर्ता किन्हें घोषित किया गया है? वो किया गया है आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, सॉरी आंध्र प्रदेश, असम, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड को।
वाइब्रेंट गुजरात वैश्विक शिखर सम्मेलन 2024 2024 का आयोजन कब किया गया? वह जो किया गया 10 से 12 जनवरी 2024 में किया गया। वर्ष 2024 में किस वर्ष 2024 में इसका कौन सा संस्करण आयोजित किया गया? वह किया गया दसवां संस्करण आयोजित किया गया वाइब्रेंट गुजरात गुजरात शिखर सम्मेलन का किया गया है। अब जो खबर आ रही है वह दूसरी खबर जो आ रही है वो अंतरराष्ट्रीय खबर आ रही है। अब तक हमने राष्ट्रीय खबर का बिंदुवार क्रम देखा था, अब हम जो देखने जा रहे हैं वह देखने जा रहे हैं अंतरराष्ट्रीय क्रम देखने जा रहे हैं। वर्ष 2024 में कॉप 29 संयुक्त राष्ट्र जलवायु जलवायु का सम्मेलन की मेजबानी किस देश द्वारा किया गया है? वह अजरबैजान के द्वारा की गई है। याद रखिएगा कॉप 29 यानी कि संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन कार्यक्रम, यानी जलवायु से संबंधित बहुत बड़ा कार्यक्रम होता है कॉप 29। उसका जो आप देखेंगे उद्घाटन कहाँ किया जा रहा है, उसका उद्घाटन जो किया जा रहा है वो अजरबैजान में किया जा रहा है। बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा, अजरबैजान में किया जा रहा है। अब नवंबर 2024 में आयोजित होने वाली यूरोपीय हाइड्रोजन सप्ताह के लिए किसे विशेष भागीदारी घोषित किया गया है? वह भारत की भागीदारी विशेष घोषित की गई है। श्रीलंका के नई प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा, हमारे पड़ोसी देश है, पक्का प्रश्न यहाँ से पूछेगा कि श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया, किसने शपथ ली है? वह ली है हरिणी अमर सूर्य ने की है। बहुत इंपॉर्टेंट, इसको रेड कलर से मार्क करूंगा, नहीं होगा तो एग्जाम में देख लीजिएगा, ये प्रश्न जरूर बनेगा कि श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? आ, हरिणी अमर सूर्य बने हैं। और नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? वो अनुराग दिशा नायक बने हैं। बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा, अनुराग दिशा नायक बने हैं। देखिए, देश को एक नायक की जरूरत है, नीति निर्देशक की तरफ वो कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा, ठीक है। लेकिन किसकी सलाह पे करेगा? प्रधानमंत्री की सलाह पे करेगा। यानी कि सलाह किसकी रहेगी? यानी कि सूर्य की किरणें किसकी रहेंगी अंधेरा को मिटाने के लिए? वो उस हरि हरिनीन अमर सूर्य की रहेगी। ऐसे ध्यान रखिएगा। अब देखिए वो ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न में आएगा, आप इसको देखेंगे समझ जाएंगे। हाँ, अगर अ, अगर प्रधानमंत्री के, के नाम पे लिख दिया अनुराग दिशा नायक तो मैटर गड़बड़ा सकता है, लेकिन इसलिए अच्छे से ध्यान रखिएगा, प्रधानमंत्री के नाम जो है दिशा नायक नहीं, ध्यान रखिएगा, उसका अमर सूर्य है। अब आगे देखेंगे, थोड़ा तेजी से भी चलेंगे। अमेरिकी राष्ट्रपति अमेरिकी यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर दो नए भारतीय वाणिज्यिक दूतावास की स्थापना की है? वो है बोस्टन एवं लॉस एंजलिस अमेरिका में की है। अब है Thiruvalluvar chair of Tamil study की स्थापना कहाँ की गई है? वो की गई है ह्यूस्टन विश्वविद्यालय में की गई है।
वायरस थ्रेट। भारत किस देश के सहयोग से अपना पहला राष्ट्रीय सुरक्षा सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन प्लांट स्थापित करेगा? वह अमेरिका के सहयोग से करेगा। भारत ने भारत के पहले सहयोग, किस सहयोग से पहला राष्ट्रीय सुरक्षा सेमीकंडक्टर, देखिए सेमीकंडक्टर जो है था ना, वह नवाचार प्रौद्योगिकी में रीढ़ की हड्डी है। जैसे मनुष्य बिना दिमाग के नहीं है, वैसे ही कोई भी मशीन सेमीकंडक्टर के बिना नहीं है। तो भारत अब उसके लिए अपना एक प्लांट लगा रहा है। तो वो किसकी मदद ले रहा है अपना प्लांट लगाने की? अमेरिका की मदद ले रहा है। और ये प्लांट जो बनाए जाएंगे वो कहाँ यूज होंगे? वो सैनिक हार्डवेयर में, जो सैन्य हार्डवेयर बनेंगे उसमें होंगे। संवेदनशील दूर संचार उपग्रह जो हमारे सैटेलाइट होते हैं उसमें यूज होंगे। व्यक्तिगत उपस्थिति इन पर्सन वाले चौथे क्वाड लीडर समिट का आयोजन कहाँ किया गया? विल्मिंगटन डेलावेयर अमेरिका में किया गया है। समग्र रूप से यह क्वाड लीड समिति वर्चुअल समिति में शामिल करते हुए कौन सा संस्करण था? यह छठा संस्करण था। ये जो क्वाड बनाया गया है ना, चाइना को टैकल करने के लिए बनाया गया है, इतना ध्यान ध्यान रखिएगा। हिंद प्रशांत क्षेत्र में कैंसर के बोझ को कम करने के उद्देश्य से क्वाड देश ने किस क्वाड देश ने किस पहल को लॉन्च किया है? वह है कैंसर मून शॉट इनिशिएटिव है। वर्ष 2025 में अगले क्वाड लीडर समिट का आयोजन कहाँ किया जाएगा? वह भारत में किया जाएगा। यानी 2025 में कहाँ होगा? भारत में होगा। 2024 में कहाँ हुआ था? देखिए ना, यही बताया था ना, वो आपको देखेंगे अमेरिका में हुआ था। अब भारत में चार देश हैं, आप देखिए, अमेरिका है, भारत है, जापान है, ऑस्ट्रेलिया है क्वाड में। हाँ, अभी क्वाड में किसी अप्रत्यक्ष रूप से जोड़ा गया, वो दक्षिण कोरिया को भी जोड़ा जा रहा है। अब आगे देखेंगे, भारत जापान, भारत अमेरिका जापान के तट रक्षक बलों और ऑस्ट्रेलिया के बॉर्डर फोर्स द्वारा किस मिशन को लॉन्च किया गया? वो लॉन्च मिशन का नाम क्या था? प्रथम quad at sea ship observe mission है। हिंद प्रशांत क्षेत्र में अंतर संचालित यानी कि इंटरऑपरेबिलिटी में सुधार लाने हेतु किस मिशन को लॉन्च किया गया? वर्ष 2025 में किया गया। क्वाड देश द्वारा हिंद प्रशांत क्षेत्र हिंद प्रशांत क्षेत्र में प्रशिक्षण के लिए किस नई क्षेत्रीय समुद्री पहल की घोषणा की गई? वह पहल कौन सी थी? वह पहल देखेंगे मैत्री पहल थी। मेलबर्न विश्वविद्यालय के पहले मेलबर्न मेलबर्न वैश्विक केंद्र का शुभारंभ कहाँ किया गया? वह शुभारंभ नई दिल्ली में किया गया। इस केंद्र का क्या नाम था? मेलबर्न ग्लोबल सेंटर दिल्ली था। जॉर्डन के नए प्रधानमंत्री कौन बने? वह जाफर हसन बने हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, जॉर्डन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? जफर हसन बने हैं।
टाइफून यागी से प्रभावित देश को मानवीय सहायता प्रदान करने के लिए भारत ने कौन सा अभियान लॉन्च किया है? ऑपरेशन सद्भाव लॉन्च किया है। एक पूर्ण सदस्य यानी फुल मेंबर के रूप में अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला 101वां देश कौन है? नेपाल है। सवा देश अमेरिका बना हुआ था। वर्ष 2024 में टाइम्स पत्रिका में पत्रिका की एआई क्षेत्र एआई क्षेत्र के विश्व के 100 सबसे प्रभावशाली देश की सूची में किन प्रमुख भारतीयों को शामिल किया गया? वो आपके थे वैष्णव अश्विनी वैष्णव केंद्रीय मंत्री जो हैं, नील नंदन नीलेकणी अभिनेता अनिल कुमार हैं। किन देश या क्षेत्रों ने कृत्रिम बौद्धिमत्ता कृत्रिम बौद्धिमत्ता यानी बुद्धिमत्ता यानी कि एआई पहली कानूनी रूप से बाध्यकारी अंतर्राष्ट्रीय संधि पर हस्ताक्षर किया था? वह किया था अमेरिका, यूरोपीय संघ, United Kingdom, एमडोल, Georgia, Iceland, Norway, Moldova, San Marino और इजराइल हैं। अंतर्राष्ट्रीय सौर महोत्सव 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? नई दिल्ली में किया गया। किसके द्वारा आयोजित हुआ? वह अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के द्वारा आयोजित हुआ। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान दिल्ली ने कहाँ पर अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर खोला है? अबू धाबी में खोला है कि भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान दिल्ली ने, आईआईटी दिल्ली ने कहाँ पर अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर खोला है? वह अबू धाबी संयुक्त अरब अमीरात में खोला है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के विजन के अंतर्गत कौन से विश्वविद्यालय भारत में एक परिसर में स्थापित हैं? वह है साउथैम्पटन विश्वविद्यालय यूके। किस देश ने हनुमान जी की 90 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है? अमेरिका ने किया है। इस 90 फीट ऊंची हनुमान जी की मूर्ति का नाम क्या रखा है? स्टैचू ऑफ यूनियन रखा है। ध्यान रखिए कि स्टैचू ऑफ यूनियन रखा है। यूनाइट मत पढ़ लीजिएगा, बहुत गहर ध्यान से पढ़िएगा जब नाम आएगा। स्टैचू ऑफ यूनियन रखा गया है। इस मंदिर में इस बजरंगबली की मूर्ति को स्थापित किया गया है? वह अष्टलक्ष्मी मंदिर में स्थापित किया गया है। भारत और डेनमार्क ने कहाँ पर स्वच्छ नदियों पर स्टार्टअप प्रयोगशाला का अनावरण किया है? वह किया है वाराणसी में किया है। यह प्रयोगशाला किनके बीच की गई एक त्रिपक्षीय अनूठी पहल है? और भारत सरकार, आईआईटी बीएचयू और डेनमार्क सरकार की पहल है। ये इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न, त्रिपक्षीय पहल है, ध्यान रखिएगा ये। हाँ, जो अब है तीसरे वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ शिखर सम्मेलन की मेजबानी किस देश द्वारा की गई है? वह की गई भारत के द्वारा। सम्मेलन का विषय का थीम क्या है? वह एक सतत भविष्य के लिए सतत ग्लोबल ग्लोबल साउथ है। थाईलैंड की संसद द्वारा किस नए प्रधानमंत्री की नियुक्ति की गई है? वह की गई है पोटेंगट सिनावात्रा। थोड़ा सा नाम देख लीजिएगा क्योंकि नाम इन लोग के थोड़ा टफ हो जाते हैं। किस देश द्वारा भारत के प्रथम अनुसंधान और सांस्कृतिक सांस्कृतिक सहयोग के लिए मैत्री अनुदान की घोषणा की गई है? वह की गई ऑस्ट्रेलिया के लिए की गई है। भारत भारत किस देश में अपने राजनीतिक संबंधों को मजबूत करने के लिए वाणिज्यिक दूतावास खोलेगा? वह खोलेगा न्यूजीलैंड के। न्यूजीलैंड ने कहाँ भारत का पहला वाणिज्यिक दूतावास खोला है? ऑकलैंड में। किस देश में दो विश्वविद्यालय ने गुजरात में गिफ्ट सिटी में कैंपस शामिल किया है? वह है ऑस्ट्रेलिया ने। वे दो विश्वविद्यालय कौन है? डिकेन विश्वविद्यालय और देखेंगे आपको मिलेगा वो वोलोंगोट विश्वविद्यालय है। ये पता नहीं क्यों ये लाइन आ जा रही है यार, कलर चेंज करते हैं, थोड़ा पिंक ले लेते हैं। देखिए रंगों का जेंडराइजेशन मत करिए कभी भी। यह एक रंग है जो महिलाओं को पसंद आता है या पुरुषों को पसंद आता है। रंगों का कभी भी लिंगीकरण नहीं करना चाहिए। अगर आप रंगों रंगों का लिंगीकरण करते हैं तो इससे पता चलता है कि आप बहुमुखी सोच को नहीं बल्कि एक पर्टिकुलर एक लाइन पे चलने वाली विचारधारा को फॉलो करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। पांच कार्यालयों के लिए पांच कार्यालयों के लिए बांग्लादेश के प्रधानमंत्री पांच कार, कार्यकालों के लिए बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने शेख हसीना वाजिदा ने किस कारण से अपना इस्तीफा दे दिया? वो व्यापक हिंसा छात्र वहाँ हो रहा था उस वजह से दे दिया। संयुक्त अरब संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र कमान में शामिल होने वाले अठारहवें देश कौन बना? जर्मनी बना। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को किस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान यानी companion of the order of Fiji से सम्मानित किया गया? वह किया गया, आप देखेंगे फिजी से किया गया। यार ये लाइन क्यों आ रही है? अब है यूनेस्को को किस विरासत समिति ने किस विरासत समिति ने छियालीसवें सत्र आयोजित किया? वह किया नई दिल्ली भारत में किया। यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल होने वाले भारत का तिरालीसवां तिरालीसवां यानी कि फोर्टी थ्री स्थल कौन सा है? वह देखेंगे मोइद ओहोम राजवंश की टीला दफन प्रणाली है।
ये बात आप ध्यान रखिएगा। वीडियो थोड़ा लंबा चलेगा लेकिन कोशिश करेंगे कि समाप्त किया जाए, नहीं तो देखा जाएगा आगे क्या क्या हो सकता है। हेनले पासपोर्ट सूचकांक 2024 बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न आ रहा है, ध्यान से देखिएगा। हेनले पासपोर्ट सूचकांक 2024 के अनुसार भारत कौन से स्थान पर है? वह आपको इक्यासीवें स्थान पर देखने को मिलेगा। और हर बार की तरह जापान जो आगे रहता था इस पासपोर्ट इंडेक्स में, इस बार वह पीछे छूट गया है। इस बार सिंगापुर आ गया है नंबर एक पर। विश्व का सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट कौन बना है? वह जापान का हटके अब सिंगापुर बन गया है। बैंकॉक में आयोजित एशियाई आपदा तैयारी केंद्र यानी कि एशिया डिजास्टर क्या है प्रिपरेशन सेंटर की बैठक किस वर्ष 2025 24 25 में एशियाई आपदा तैयार अध्यक्ष संभाली है? वह संभाली है भारत ने संभाली है। किसको एस्टोनिया का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया? क्रिस्टल मिशेल को। भारत के पहले समुद्री पार जन औषधि केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? वो किया गया है मॉरिशस में किया गया है। वर्ल्ड क्राफ्ट काउंसिल यानी कि AISBL द्वारा किस भारतीय शहर को आधिकारिक रूप से WCC world gift city घोषित किया गया है? वह श्रीनगर जम्मू कश्मीर को किया गया है। अब तक किस अब तक कितने भारतीय शहर को वर्ल्ड क्राफ्ट सिटी घोषित किया जा चुका है? वह चार। कौन कौन से? ममल्लापुरम, पता होगा आपने, आर्ट एंड कल्चर में पढ़ा ना ममल्लापुरम। फिर जयपुर राजस्थान में है, मैसूर कर्नाटक में और श्रीनगर। ध्यान रखिएगा इसको कि अब तक कितने भारतीय शहरों को वर्ल्ड क्राफ्ट सिटी घोषित किया गया है। चार शहरों को। ममल्लापुरम तमिलनाडु का है, जयपुर राजस्थान का है, मैसूर कर्नाटक का है और आप देखेंगे जम्मू कश्मीर का श्रीनगर है। अब आगे उसके देखते हैं, किस शहर किस शहर में स्थित ग्रीन वैक्स संग्रहालय द्वारा बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान के सम्मान में सोने के सिक्के जारी किए गए हैं? वो पेरिस फ्रांस में किए गए हैं। अब आगे देखते हैं, केंद्रीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहां पर भारत मॉरिशस मैत्री उद्घाटन का आयोजन किया गया? हुआ है पोर्ट लुइस मॉरिशस है।
गेमी टाइफून ने हाल ही में किस देश, हाल ही में किस देश के प्रमुख से तबाही मचाई है? वह मचाई है ताइवान और फिलीपींस में। यह किस प्रकार का चक्रवात है? यह उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात घातक होता है शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात के मुकाबले। ये बात ध्यान रखिएगा। किस देश ने अपना पहला व्यापक जलवायु परिवर्तन कानून पारित किया है? वह दक्षिण अमेरिका ने, अफ्रीका ने किया है। नीदरलैंड के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? वो डिक, वह डिक शूफ बने हैं। पशुपालन पर कार्बन टैक्स लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? वह डेनमार्क बना है। संयुक्त राष्ट्र द्वारा अफ्रीका पर विशेष दूत की तीसरी बैठक कहाँ आयोजित की गई है? दोहा, कतर में की गई है। वर्ष 2000, अरे यार फिर देखो यही दिक्कत हो रहा है, पता नहीं क्या इसके साथ। वर्ष 2024 की अवधि के लिए एशिया आपदा तैयारी केंद्र का अध्यक्ष कौन है? वह भारत बना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रूस यात्रा के दौरान उन्हें रूस के किस सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया? Order of Saint Andrews on apo, Apostle से किया गया। पनामा का नया राष्ट्रपति कौन बना है? वो जोस राउल मुलिनो। कौन बना है? जोस राउल मुलिनो बना है। भारत की अध्यक्षता में कोलंबो प्रोसेस प्रोसेस की प्रथम बैठक कहाँ आयोजित हुई? वह जिनेवा में हुई। अब है उत्तरी अटलांटिक संधि नाटो का महासचिव किसे नियुक्त किया गया है? नियुक्त करने का निर्णय लिया गया है। वो मार्क रूफ नीदरलैंड को प्रधानमंत्री को किया गया है। किस विश्वविद्यालय ने संत तुरंगागाई अलवर की लगभग 500 वर्ष पुरानी कांस्य मूर्ति भारत को लौटाने की सहमति जताई है? ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय ने जताई है। अमेरिका, भारत, दक्षिण कोरिया, जापान और यूरोपीय संघ ने मिलकर किस गठबंधन की घोषणा की है? वह घोषणा की है बायो फार्मास्यूटिकल अलायंस की। तो पूछेगा बायो फार्मास्यूटिकल अलायंस में कौन-कौन देश हैं? तो वही सारे देश हैं जो कि आपको मैं बताने जा रहा हूँ। अमेरिका, भारत, दक्षिण कोरिया, जापान और यूरोपीय संघ। अगर एक हम रफली मान लें ये हमारी पृथ्वी है मान लीजिए जैसे, तो यहाँ अमेरिका हो गया, यहाँ भारत हो गया, यहाँ जापान हो गया, यहाँ दक्षिण कोरिया हो गया और ये हो गया यूरोपीय संघ। तो कितने, एक दो तीन चार पाँच, पाँच देशों ने मिलकर क्या बनाया है? बायो फार्मास्यूटिकल अलायंस बनाया है।
बात ध्यान रखिएगा। अब इसको मिटा देते हैं, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, बता दे रहा हूँ। वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2024 किसने जारी किया? तो विश्व आर्थिक मंच ने किया। वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान रखिएगा कि इस तरह के हमेशा प्रश्न बनते हैं कि कौन-कौन से संगठन कौन-कौन सी रिपोर्ट जारी करते हैं। तो विश्व ऊर्जा संक्रमण सूचकांक कौन निकालता है? वह विश्व आर्थिक मंच निकालता है। अब आगे है कि वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2024 शीर्ष स्थान पर कौन सा देश है? वह स्वीडन है, जो दो, जो कि आपको मिलेगा भारत का तिरसठवां स्थान। मार्स द्वारा जारी, मार्स द्वारा जारी cost of living city ranking 2024, city ranking 2024 में कौन विश्व का सबसे महंगा शहर है? तो वह हांगकांग जो है विश्व का सबसे महंगा शहर है, ये बात ध्यान रखिएगा। पानी पी लेते हैं, पानी पीते रहना चाहिए, बॉडी को एक अच्छा अनुभव होता रहता है। लेकिन चश्मा लगाने वालों के साथ एक अलग ही दिक्कत चलती, गलती से पानी की एक बूंद भी आ गई ना चश्मे पर, तो पूरी जो दृष्टि पटल है, जो सामने का अद्भुत रंग है, वह बेरंग हो जाता है। ऐसा लगता है चश्मे पे पानी गिरने के बाद ये दुनिया जो है ट्रायंगल हो गई है, दुनिया जो है ट्रायंगल हो गई है। अब है पचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? वो अप-, अपुलियट इटली में किया गया। ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2024, ये देख रहे हैं, अच्छा कुछ न्यूज़ आया ना, दिखाया नौटंकी। ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2024, 2024 किसके द्वारा जारी किया गया? विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी किया गया, ये बात ध्यान रखिएगा और इम्पोर्टेंट रिपोर्ट है, ये भी ध्यान रखिएगा। विश्व लैंगिक अंतराल रिपोर्ट 2024 के अनुसार पूर्ण लैंगिक समानता हासिल करने में विश्व को कितना समय लगेगा? 134 वर्ष का समय लगेगा। इक्कीस सौ अट्ठावन। पूर्ण लैंगिक समानता का मतलब समझ रहे हैं, अगर सपोज करिएगा 100 लोग हैं पृथ्वी पे, 50 महिला 50 पुरुष को मान लिया जाए, अभी थर्ड जनरेशन, अ, जेंडर को ना माना जाए, बस ऐसा अनुमान लगा लीजिए कि 50% महिला 50% पुरुष कर दिए जाए, तो 50% महिला काम करे और 50% पुरुष काम करे, ये हासिल करने में हमको इक्कीस सौ अट्ठावन वर्ष में जाना होगा, यानी कि 134 वर्ष का समय अभी और पूर्ण करना होगा। ये बात ध्यान रखिएगा और ये इम्पोर्टेंट है, ये इम्पोर्टेंट है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। इसको मैं मार्क कर दे रहा हूँ येलो कलर से ताकि आपको अच्छे से ध्यान रहे। अब आगे चलते हैं। यूक्रेन शांति शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित हुआ? वह स्विट्जरलैंड में आयोजित हुआ। समलैंगिक विवाहों को मान्यता देने वाला पहला दक्षिण एशियाई देश कौन बना? वह बना थाईलैंड। भारत में अभी भी समलैंगिक विवाह जो है वह आप देखेंगे कानूनी रूप से मान्य नहीं है, लेकिन हाँ इसे अपराध की श्रेणी से अलग कर दिया गया है। पहले यह अपराध की श्रेणी में आता था। अब उसके आगे देखते हैं, पीटर पेलेग्री ने किस देश के राष्ट्रपति का पद ग्रहण किया? वो किया था स्लोवाकिया का किया था। बात ध्यान रखिएगा कि हाँ किया था, स्लोवाकिया का किया था। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब है पीटर पेलेग्रह, पेलेग्रीन ने किस देश के राष्ट्रपति का पद ग्रहण किया? स्लोवाकिया का किया, स्लोवाकिया का किया, ध्यान रखिएगा। जुठित, अरे यार फिर यही आ जा रहा है, पता नहीं क्यों आज क्या हो जा रहा है, इसको समझ ही नहीं आ रहा है, कहीं कुछ दब उब रहा है क्या, ऐसा लग रहा है। एक मिनट रुकिए, मैं इसका समाधान निकालता हूँ फटाक से। लग रहा है कहीं कुछ दब रहा है, तभी जो है वायर कनेक्ट नहीं कर पा रहा होगा और वाइब्रेट कर रहा है। अब आशा है कि अब तो नहीं होगा जो अब तक हो रहा था। हाँ, जुठित सुमिनोवा तुलिका किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? वो कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य की बनी है। संयुक्त राज्य अमेरिका ने किस देश में अपना गैर नाटो सहयोग नामित किया है? वह केन्या को किया है। पाकिस्तान के साथ किन देशों ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य के रूप में निर्वाचित किया गया? वह किया गया सोमालिया, पनामा, डेनमार्क और यूनान को। बायो इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? वो सैंटियागो यूएसए में किया गया। अब है क्यूसेक वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2025 किस विश्वविद्यालय के शीर्ष स्थान प्राप्त की है? वो है Massachusetts Institute of Technology USA के द्वारा।
अब है सांगली दा सांगली ला संवाद का इक्कीसवां संस्करण कहाँ संपन्न हुआ? वह सिंगापुर में संपन्न हुआ। अब है सतहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा का आयोजन कहाँ किया गया? वह जिनेवा, स्विट्जरलैंड में किया गया। रूस की रूस की लगती ये देखिए ब्लर है इसको हम जो रूस से लगी हुई सीमाओं में नाटो देश में ड्रोन से एक सुविधा प्रदान, मतलब ड्रोन वॉल बनाई। जो रूस से लगे हुए देश हैं, हम्म, जो नाटो के देश हैं ना, वो जो है अपनी एक सीमा बना रहे हैं, रूस से एक सीमा बना रहे हैं जो कि ड्रोन के पे आधारित दीवार होगी। उस जो देश है उन देश कौन कौन देश हैं? वह देश छह देश हैं। क्या नाम है? Lithuania, Latvia, Poland, Finland, Norway, स्ट्रम्बो। अब है प्रथम काजा काजा टीएफसीए शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? जाम्बिया में। पहला अंतर्राष्ट्रीय आलू दिवस मनाया जा रहा है कहाँ? आप देखेंगे 30 मई 2024 को। किसके द्वारा अंतर्राष्ट्रीय आलू दिवस मनाया जा रहा है? संयुक्त अरब संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन द्वारा बनाया गया। टाइम्स 100 सबसे प्रभावशाली कंपनी 2024 नामक सूची में भारत की कितनी कंपनियां शामिल हैं? तीन। Reliance Industry, Tata Group, Serum Institute of India. ये वही सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है जिसने कोरोना की वैक्सीन बनाई थी, याद आया है इनके बारे में। अब है हार्वर्ड हार्वर्ड विश्वविद्यालय के साथ ऑनलाइन एमबीए प्रोग्राम शुरू करने वाला भारत का पहला विश्वविद्यालय कौन बना? वह चंडीगढ़ विश्वविद्यालय बना। कौन बना? चंडीगढ़ विश्वविद्यालय बना। अब है ह्यूरन इंडिया आर्ट लिस्ट 2024 में किसे शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ? भारतीय मूल की अनिल कपूर और लंदन यूके में। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत का कौन सा स्थान था? एक सौ छिहत्तरवां स्थान था। विश्व आ, किस देश ने पहले किस देश ने विदेश मंत्रालय के लिए एआई संचालित डिजिटली प्रवक्तक जो है आप देखेंगे विक्टोरिया शी का अनावरण किया? यूक्रेन ने किया। किस देश के नए राष्ट्रपति ने रूस के रूस में लाई चिंग ते ने जो है शपथ ली? वह ताइवान ने ली। हिदायत चक्रवात हिदायत चक्रवात के मुख्यतः कौन सा देश प्रभावित हुआ? वह हुआ तंजानिया। फिर देखेंगे विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित हुआ? रॉटरडैम नीदरलैंड में। भारत और किस देश के बीच चाबहार में शहीद बेहोस्टी पोर्ट टर्मिनल के विकास के लिए दीर्घ अवधि समझौता किया गया? ईरान के साथ किया गया।
किसके साथ किया गया? ईरान के साथ किया गया, बात ध्यान रखिएगा। किन भारतीय कृतियों को यूनेस्को में memory of the world regional register में शामिल किया गया? वह किया गया रामचरितमानस, पंचतंत्र और साधुलोक लोचन की हस्तलिपि को। किस संस्था ने, किस संस्था ने यात्रा एवं पर्यटन विकास सूचकांक जारी किया? वह किया विश्व आर्थिक मंच ने किया। अब उसके आगे देखते हैं। यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक 2024 में समग्र रैंकिंग में भारत का कौन सा स्थान है? वो उनतालीसवां रैंक स्थान है। संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 24 मई को किस दिवस के रूप में मनाया जाने लगा? अंतर्राष्ट्रीय मारखोर दिवस के रूप में। भारत ने किस अवधि हेतु कोलंबो प्रोसेस की अध्यक्षता ग्रहण की? वर्ष 2024 और 26 में की। लिथुआनिया के राष्ट्रपति के रूप में कौन पुनर्निर्वाचित हुआ? वो हुए गीटा नौस गीटा नौस नौसोदय हुए हैं। अब है देखेंगे उसके आगे हम लोग कि मैक्सिको के नए मैक्सिको के नए मैक्सिको ने किस देश के साथ अपने कूटनीतिक संबंध समाप्त कर दिए हैं? इक्वाडोर के साथ मैक्सिको ने अपने कूटनीतिक संबंध समाप्त कर दिए हैं। विश्व सैन्य व्याप विश्व सैन्य व्याप प्रवृत्ति 2024 रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2023 में विश्व में सर्वाधिक सैन्य व्यय करने वाले देश कौन कौन से हैं? वो है यूएसए, चीन और रूस। टाइम्स ने टाइम्स ने वर्ष 2024 में 100 सबसे प्रभावशाली की सूची में कितने भारतीय मूल के लोगों को जगह दी है? वह दी आप देखेंगे अजय बंगा, सत्य नडेला, आलिया भट्ट, साक्षी मलिक, देव पटेल, अस्मा खान, प्रियावाद नटराज और जिगरा शाह हैं। स्वर्ण की धूल उगलने के कारण खबरों में रहा माउंट एरेबस कहाँ स्थित है? अंटार्कटिका में स्थित है। आयरलैंड की सबसे युवा प्रधानमंत्री कौन बनी? वो बनी है साइमन हैरी, सैंतीस वर्ष की उम्र में। आइसलैंड के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? बिजरानी बेने बेनेडिक्सन बने हैं। भारत सरकार ने हिंसाग्रस्त कैरिबियाई देश हित हैती में अपने नागरिकों को निकालने के लिए किस मिशन का संचालन किया? ऑपरेशन इंद्रावती किया है।
अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ आई टी किस डिजिटल इनोवेशन बोर्ड का सह अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? जापान का। पृथ्वी पर भारत की भारत में सबसे दूरस्थ बिंदु पॉइंट नीमो तक पहुँचने वाला भारत का पहला व्यक्ति कौन बना? क्रिप्स ब्राउन्स बने हैं। पॉइंट नीमो को किस नाम, किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? दुर्गतम का ध्रुव कहा जाता है। भूटान के सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ द ड्रुक ग्यालपो किसे दिया गया है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। लोकतंत्र के लिए तीसरा शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? सियोल, दक्षिण कोरिया का। हुरन ग्लोबल रिच लिस्ट 2024 के अनुसार सर्वाधिक अमीर व्यक्ति कौन है? एलॉन मस्क है। अब है गर्भपात को संवैधानिक दर्जा देने वाला विश्व का पहला देश कौन बना? फ्रांस बना, इंपॉर्टेंट है। इस देश में विश्व की पहली थ्री डी प्रिंटिंग मस्जिद का अनावरण किया गया है, वह सऊदी अरब में किया गया है। ये भी इम्पोर्टेंट है। किस विश्वविद्यालय ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को doctor of the civil law की मानद उपाधि सम्मानित किया है? मॉरिशस विश्वविद्यालय ने किया है। फिनलैंड के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? अलेक्जेंडर अलेक्जेंडर स्टेप बने हैं। अब है यूरोप में वीजा मुक्त शेंगेन जोन में शामिल होने वाला विश्व के पश्चिमी बाल्कन राष्ट्र कौन बना है? वो बना है, आप देखेंगे कोसोवो बना है। भारत की जन जन औषधि पहल, जन औषधि पहल में शामिल होने वाले पहले देश कौन बना है? वो मॉरिशस बना है। भारतीय भेषज संहिता मानकों को मान्यता देने वाला पहला स्पेनिश भाषा देश कौन बना है? निकारागुआ बना है। भारत और किस देश के बीच आतंकवाद, मादक पदार्थ की तस्करी और मनी लॉन्ड्रिंग जैसे मुद्दों पर सहयोग को मजबूत करने हेतु होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग 2024 का आयोजन किया गया है? वो भारत और अमेरिका के बीच किया गया है। अब अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध संपदा सूचकांक 2024 में भारत कौन सा स्थान रहा? बयालीसवां स्थान रहा। कार्य स्थल पर हिंसा और उत्पीड़न को समाप्त करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन कन्वेंशन का अनुसमर्थन करने वाला पहला एशियाई देश कौन बना? फिलीपींस बना है। इंडेक्स एक्स शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? नई दिल्ली में किया गया है। यह इस सम्मेलन का कौन सा संस्करण है? दूसरा संस्करण है। इंडेक्स एक्स एक पूर्ण रूप से क्या है? India India USA defence acceleration ecosystem है। किस देश ने चक्रवात किरीली ने भारी तबाही मचाई है? वह बनाई, बचाई है ऑस्ट्रेलिया की। यह कौन सा चक्रवात है? उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। अफ्रीका देश लाइबेरिया के राष्ट्रपति पर पद ग्रहण करने कब करेगा? वो जोसेफ बोगई करेंगे। युगांडा युगांडा में कौन सा, युगांडा में कौन सा शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है? वह किया गया है तीसरा शिखर सम्मेलन किया गया है।
इस शिखर सम्मेलन का केंद्रीय विषय क्या है? Leaving leaving no one behind. अब है इस शिखर सम्मेलन के प्रतिभागी कौन है? जी सेवेंटी सेवन के सदस्य देश एवं चीन है। किस देश ने तीन शहर तीन शहरों यानी नगरों ने 22 जनवरी 2024 को अयोध्या राम मंदिर के रूप में घोषित किया है? कनाडा। ये तीन शहर नगर कौन से हैं वो देखेंगे, ब्रैम्पटन, ओकविलो और बेंटफोर्ड हैं। ग्वाटेमाला के नए राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली है? बर्नार्डो एरोवोल ने की है। कौन डेनमार्क के नए राष्ट्र नए सम्राट बने हैं? वो बने हैं फ्रेडरिक दसम ने। भारत ने किस देश में भारत पार्क स्थापित करने की घोषणा की है? वह संयुक्त अरब अमीरात ने की है। फ्रांस के सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? वो बने हैं गैब्रियल गैब्रियल अटल बने हुए हैं। किस देश ने भारत में हरित ईंधन का गठबंधन की घोषणा की है? डेनमार्क के साथ की है। इस गठबंधन का क्या नाम है? उस गठबंधन का ग्रीन फ्यूल अलायंस इंडिया है। सुखसेन मसस को किस देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया? चाड का किया गया। शेख मोहम्मद सब अल सेल अल अब्स को किस देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया? कुवैत का नियुक्त किया गया है। अब जो आर्थिक परिदृश्य है हम उसको नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे, क्योंकि वीडियो जो है काफ़ी लेंदी होते चला जा रहा है। इसको ध्यान में रखते हुए हम आर्थिक परिदृश्य को नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। चलिए वीडियो समाप्त करते हैं। धन्यवाद।